दोस्तों यहाँ पर आप लोग जो है ना साइड में देख सकते हो, यहाँ पर मेरे फ्रेंड का एक चैनल है, यहाँ पर आप लोग देखिए, और इसका जो सब्सक्राइबर्स है सात सौ बयालीस सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। और यहाँ पर आप लोग देखिए वॉच टाइम आप लोग देखिए चौंतीस सौ छप्पन जो है ना, चौंतीस सौ छप्पन घंटे का वॉच टाइम भी कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ पर आप लोगों को दिखाता हूँ, यहाँ पर नीचे आता हूँ और यहाँ पर आप लोग देखिए यहाँ पर अप्लाई का बटन भी आ चुका है, ठीक है, आप लोग देख सकते हो। तो यानी कि इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रूफ कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं कि हाफ मोनेटाइजेशन कैसे किया जाता है। और यहां पर मैं एक बात और जो है ना क्लियर कर देना चाहता हूं कि जिस तरीके से आप जो है हाफ मोनेटाइजेशन करोगे ना चैनल को, सेम उसी प्रोसेस से आप जो है फुल मोनेटाइजेशन भी करोगे, ठीक है। तो आप लोग इस वीडियो को देखिएगा, इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से आपको जो है मोनेटाइजेशन के लिए अपने चैनल को जो है अप्लाई करना है। दोस्तों हम सब कुछ जानने वाले हैं, जैसे कि हमें कौन सी गलती नहीं करना है जिससे कि हमारा जो है स्टेप टू जो है एरर ना हो, और हमें कौन सा एड्रेस भरना है ताकि जो एडसेंस पिन है वो हमारे हमारे पास जो है पहुंच जाए, कौन कौन सी गलती नहीं करना है मोनेटाइजेशन के समय, सब कुछ हम सीखने वाले हैं। और यहाँ पर दोस्तों ये जो चैनल है ना, ये चैनल जो है मेरे दोस्त का है, जो कि यहाँ का नहीं है, जो कि बिहार का है। उन्होंने मुझे जो है व्हाट्सअप किया था अपने जो है स्क्रीन रिकॉर्ड करके, ठीक है, कि इस पर वीडियो बना दो। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो your phone take channel का नाम है, और यहाँ पर आप लोग व्यूज़ देखिए 1.2 लाख व्यूज़ है। और यहाँ पर वॉच टाइम कितना मिला हुआ है, 5000 घंटे का वॉच टाइम मिला हुआ है, जो कि अभी मोनेटाइजेशन में जो है ऐड नहीं हुआ है। और प्रेजेंट टाइम का जो है स्क्रीनशॉट आपको दिखा दूँ चैनल का ना, तो 1000 सब्सक्राइबर्स पार हो गया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जिस समय वीडियो शूट कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत तेज़ी से जो है सब्सक्राइबर्स बेस बढ़ रहा है इस चैनल का। और आप जो है ना इस चैनल को चेकआउट भी कर सकते हो, इस चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग जो है शुरू से शुरू करते हैं और हम लोग फुल प्रोसेस जो है सीखते हैं कि किस तरीके से चैनल को मोनेटाइज किया जाता है, ठीक है। मैं आपको हाफ मोनेटाइजेशन दिखाऊंगा और सेम तरीके से जो है आप फुल मोनेटाइजेशन भी कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप लोग साइड में देख सकते हो, यहाँ पर आपको अप्लाई का बटन दिखाई दे रहा है। तो सिंपली आपको करना क्या है, आपको जो है अप्लाई बटन पर क्लिक कर देना है। उससे पहले यहाँ पर कुछ बातें आप लोग जो है समझ लीजिए, ठीक है। अगर आप जो है अपने चैनल के जीमेल पर, आप अपने चैनल के जीमेल पर, यानी कि जिस जीमेल से आप चैनल बनाए हो ना, उस जीमेल पर सबसे पहले तो आपको टू स्टेप वेरिफिकेशन जो है ऑन करके रखना है। अगर आप ऑन नहीं करोगे ना तो आप चैनल के लिए जो है चैनल मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई नहीं कर पाओगे। और दूसरी बात, आपके चैनल पर कोई भी कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक नहीं होना चाहिए। अगर कोई स्ट्राइक होगा तो आप जो है चैनल का जो है मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई नहीं कर पाओगे, अप्लाई का बटन ही नहीं आएगा।
अब आप सोचोगे कि फिर हम अप्लाई कब करेंगे, तो देखिए जो स्ट्राइक होता है वो 90 दिन तक आपके चैनल पर रहेगा, ठीक है। उसके बाद ऑटोमेटिक हट जाएगा, तब आप अप्लाई कर पाओगे, उससे पहले आप जो है अप्लाई नहीं कर पाओगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखिए, जैसे ही आप अप्लाई बटन पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको तीन स्टेप दिखाई देगा। फर्स्ट स्टेप यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, स्टेप टू अप्लाई। तो यहाँ पर फर्स्ट स्टेप क्या है, रिव्यू बेस टर्म्स। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो रिव्यू बेस टर्म्स। उसके नीचे यहाँ पर आपको दिखाई देगा एक स्टार्ट का बटन। जैसा कि आप लोग देख सकते हो आपको स्टार्ट का बटन दिखाई दे रहा है। तो आपको करना क्या है, सिंपली आपको जो है स्टार्ट बटन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। आप जैसे ही स्टार्ट बटन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है रिव्यू बेस्ड टर्म्स। तो यहाँ पर आपको जो है बारी बारी से सबको पढ़ लेना है, ठीक है। पढ़ने के बाद सबसे नीचे आ जाना है, ग्यारहवें नंबर के नीचे आपको यहाँ पर एक बॉक्स दिखाई देगा, सिंपली आपको इस पर जो है ना टिक कर देना है, ठीक। I accept the YouTube partner programs terms, program terms, ठीक है। इसको आपको टिक करना है। टिक करने के बाद आपको सिंपली एक्सेप्ट पर क्लिक करना है, ठीक है। आप पढ़ो चाहे ना पढ़ो, लेकिन आपको जो है एक्सेप्ट पर क्लिक करना है जो टिक करने के बाद, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देखिए आपका जो फर्स्ट स्टेप है ना, आप लोग देखिए रिव्यू बेस्ड टर्म्स, ये सक्सेसफुली हो गया है। जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर ग्रीन टिक भी आ चुका है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देखिए सेकेंड स्टेप करने के लिए आपको आता है, ठीक है। आप हाफ मोनेटाइजेशन कर रहे हो या फिर आप जो है फुल मोनेटाइजेशन कर रहे, कर रहे हो, ठीक है, सेम प्रोसेस होगा। तो यहाँ पर दूसरा क्या है, sign up for Google AdSense. तो यहाँ पर आपको क्या करना है, sign up for Google AdSense के नीचे यहाँ पर आपको दिखाई देगा स्टार्ट बटन। तो सिंपली आपको स्टार्ट बटन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर मैं जो है स्टार्ट बटन पर क्लिक कर देता हूँ। तो आप जैसे ही ना यहाँ पर जो है स्टार्ट बटन पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपके सामने तीन ऑप्शन आ जाएंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो। Do you have an AdSense account, पहला है yes I have an AdSense account, यानी कि अगर आप पहले पर टिक करोगे तो इसका मतलब है हाँ मेरे पास जो है पहले से एडसेंस अकाउंट है, लेकिन ऐसा नहीं है मेरे पास कोई एडसेंस अकाउंट नहीं है, मेरे नहीं मेरे दोस्त के पास, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर no I need to create one, यानी कि मेरे पास नहीं है मैं बनाना चाहता हूँ। या फिर तीसरा ऑप्शन है I don't know, यानी कि मेरे पास है नहीं है मुझे पता नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ no I need to create one, ठीक है। चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर जो है क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे दिखाई देगा नेक्स्ट का बटन। तो सिंपली हम जो है ना नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। नेक्स्ट पर आप जैसे क्लिक करोगे ना, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना जीमेल आईडी जो है सिलेक्ट करना है। आपको ना उस जीमेल आईडी को सिलेक्ट करना है जिससे आप जो है अपना एडसेंस अकाउंट बनाना चाहते हो, ठीक है। आपको सिंपली उसी जीमेल आईडी को जो है सिलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग देखिए लिखा हुआ है let's get you started.
उसके नीचे आपको यहाँ पर दिखाई देगा your channel, यहाँ पर आपको कुछ भी छेड़ना नहीं है, ठीक है। उसके नीचे यहाँ पर आपको दिखाई देगा your billing country, तो यहाँ पर आपको जो है अपना कंट्री सिलेक्ट करना है। सपोज मैं इंडिया से हूँ तो यहाँ पर जो है मैं इंडिया सिलेक्ट करता हूँ। दोस्तों जैसे ही आप जो है कंट्री सिलेक्ट करोगे उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे दिखाई देगा AdSense for YouTube terms and condition, तो यहाँ पर आपको इसे जो है पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद सबसे नीचे आपको आना है, यहाँ पर एक एक जो है बॉक्स दिखाई देगा, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं I have read and accept the agreement, यहाँ पर एग्रीमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको टिक पर क्लिक कर देना है, यहाँ पर आपको बॉक्स को टिक कर देना है, ठीक है। तो आप जैसे ही यहाँ पर बॉक्स को टिक करोगे उसके जस्ट नीचे आपको दिखाई देगा सेटअप अकाउंट, तो यहाँ पर आपको तो यहाँ पर आपको करना क्या है, सेटअप अकाउंट पर आपको जस्ट क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप सेटअप अकाउंट पर क्लिक करोगे आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं एडसेंस फॉर यूट्यूब लिखा हुआ है। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है कस्टमर इंफॉर्मेशन। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देखिए कस्टमर इन्फो, यहाँ पर अकाउंट टाइप दिखाई दे रहा है। यहाँ पर बहुत लोग गलती क्या कर देते हैं, यहाँ पर अकाउंट टाइप में इंडिविजुअल के जगह पर बिजनेस यहाँ पर सिलेक्ट कर देते हैं, बट यहाँ पर आपको ध्यान रहे इंडिविजुअल ही रखना है, आपको इंडिविजुअल ही करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेम और एड्रेस में बहुत लोग जो है बहुत बड़ी गलती कर देते हैं, जिसके बाद एडसेंस पिन जो होता है ना वो आप लोगों के पास पहुंचता ही नहीं है और आपका जो स्टेप टू है ना वो एरर भी हो जाता है, ठीक है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, एड्रेस में कौन सा एड्रेस भरना है, क्या भरना है, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए यहाँ पर जो नेम आप देख रहे हो, यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल के लिए, मैंने नहीं, मैं यहाँ पर जो है एग्जाम्पल के लिए your phone take channel का नाम लिखा हुआ है, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए। लेकिन यहाँ पर आपको नेम में क्या रखना है, आपका जो ओरिजिनल नेम है ना आपको उसी को यहाँ पर रखना है, ठीक है। ये तो बस यहाँ पर केवल आपको दिखाने के लिए यहाँ पर लिखा हुआ है your phone take, but यहाँ पर आपको लिखना है अपना ओरिजिनल नेम, जो कि आपके आधार कार्ड में, पैन कार्ड में, यानी कि गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट में जो भी आपका ओरिजिनल नेम हो यहाँ पर आपको लिखना है, ना कि आपको अपने चैनल का नाम लिखना है। बहुत लोग क्या करते हैं, अपने चैनल का नाम लिख देते हैं, ठीक है। Your phone take जैसे लिखा है ना, यहाँ पर आपको ये नहीं लिखना है, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना ओरिजिनल नेम लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देखिए address line one, address line two, तो यहाँ पर एड्रेस लाइन वन में आपको अपना गांव का नाम लिख देना है, एड्रेस लाइन टू में आपको जो है अपने पोस्ट का नाम लिख देना है, ठीक है। उसके बाद वहाँ यहाँ पर आपको अपना जो है थाना, यहाँ पर थाना भी आपको स्लैश करके लगा देना है। उसके बाद टाउन सिटी, यानी कि आप किस कस्बे से हैं, ठीक है, इसको लिख देना है यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर पोस्ट कोड, पोस्ट कोड का मतलब होता है वही पिन कोड, ठीक है।
आपके जो है आपका पिन कोड क्या है यहाँ पर आपको लिख देना है, ठीक है। उसके बाद स्टेट आपको सिलेक्ट कर लेना है, आप किस जो है राज्य से हैं यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है स्टेट में। और उसके बाद यहाँ पर आप जो है अपना फ़ोन नंबर भी डाल दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको फ़ोन नंबर डाल देना है, ये ऑप्शनल है, वैसे आप जो है डाल दीजिएगा, बेहतर रहेगा, ठीक है। उसके बाद चलिए यहाँ पर मैं एड्रेस भर देता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देखिए, यहाँ पर जो है कंप्लीट एड्रेस यहाँ पर मैं फिल कर चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं। और यहाँ पर मैं एक बात फिर से मैं आपको बता दूँ कि आप जो है अपना नाम चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर बस आपको अपने चैनल का नाम यहाँ पर इंटर नहीं करना है, आपको जो है अपना ओरिजिनल नेम यहाँ पर इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे दिखाई देगा सबमिट का बटन, तो सिंपली आपको करना क्या है, आपको जो है सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैंने सबमिट पर क्लिक किया, उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरे पास एक नया पेज ओपन हो चुका है और यहाँ पर लिखा हुआ है we are reviewing your info, यानी कि आपके जो है इन्फॉर्मेशन को आपने जो भी दिया है उसे ये देख रहा है, यानी कि एडसेंस जो है चेक कर रहा है, ठीक है। उसके बाद नीचे यहाँ पर आप लोग देखिए, यहाँ पर redirect to YouTube, redirect to YouTube दिखाई दे रहा है। तो सिंपली यहाँ पर आपको जो है ना, आपको जो है रिडायरेक्ट टू यूट्यूब पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर बाई चांस क्या होता है ना कि ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट हो भी जाता है और बाई चांस आपको करना भी पड़ता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देखिए, यहाँ पर स्टेप टू में, स्टेप टू में क्या दिखाई दे रहा है, इन प्रोग्रेस। अब यहाँ पर बहुत लोग जो है कमेंट करते हैं, बहुत लोग परेशान हो जाते हैं कि आखिरकार हमारा जो है ना स्टेप टू इन प्रोग्रेस से जो है डन कब होगा, बहुत लोग परेशान हो जाते हैं। तो मैं अपनी बताऊं, जब bheem raj चैनल मोनेटाइज हुआ था तो मुझे जो है नौ दिन का वेट करना पड़ा था, ठीक है। मैं भी परेशान हो गया था, ठीक है। आपको नौ दिन का जो है वेट करना है, ये ज़रूरी नहीं कि आपको नौ ही दिन का वेट करना है, हो सकता है आपको जो है महीने भर का टाइम भी जो है लग सकता है लगभग, बट इतना लगता नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है, देख सकते हो आप, यहाँ पर दो से थ्री वीक, दो से तीन हफ्ते जो है लग जाएंगे, ठीक है, इसे कंप्लीट होने के लिए। बहुत बहुत लोगों का जो है ना चौबीस से अड़तालीस घंटे में ही हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर जैसे ही आप जो है सेकंड स्टेप ये जो डन हो जाएगा ना ऑटोमेटिक, अपने आप, कुछ आपको जो है छेड़ना नहीं है, ठीक है, आपको कुछ भी करना नहीं है, केवल आपको इंतज़ार करना है, ऑटोमेटिक ये डन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो तीसरा स्टेप है ना, गेट रिव्यूड, ये तीसरा स्टेप है, आपका जो है चैनल ऑटोमेटिक यहाँ पर तीसरा स्टेप भी कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर जैसे ये डन होगा, तीसरा वाला इन प्रोग्रेस में जाएगा और तीसरा वाला जो है ना वो बहुत जल्दी होता है, ठीक है। उसके बाद तीसरा वाला भी डन हो जाएगा, यानी कि आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है चैनल को ईजिली मोनेटाइज कर सकते हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। Thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।